हमारे वरश्ट स्योगी अमिताब सिना जी हमारे साथ बने हुए हैं अमिताब सिना जी इन दगजों के बीच में डॉक्तर मोहन यादव के नाम का सामने आना हम चाहेंगे कि आज पूरा देश ये समझे आपसे कि आखर इसी नाम के जरिए वो सर्प्राइज क्यों सामने आया क्या ये कैसा सर्प्राइज है जो सबको आप सोचने पर मजबूर करेगा या सबकी सोच जो है वो साफ करेगा आप से बहुत सोच समझ कर फैसलन दिया जाता है बीडेपी और प्रधान मंत्री खुदी सर्प्राइज के फैसलों में काफी होता है तो किसी भी राज में आपने देखा का कोई भी विधायक हो जीत कर आया हो कोई भी गेस नहीं कर रहा था जिसका नाम चलता है वो नाम हमेशा पीछे चला जाता है तो मुझे लगता है एक सोच समझ कर लिया हो फैसला और मैंने पहले भी कहा एक जातिकत समिकरण बनाने की कोशिश की गई है उन इलाकों को प्रतनिद्व देने की किया हो रिवा इलाके से अगर राजंद्र शुकला जीत कराते हैं अगर 2003 से लगातार ML है उसी इलाके को प्रतनिद्व देतु मिला है रिवा से कहते हैं कि एक मंत्री तक नहीं था अभी तक किसी क्याबिनेट में शिवरा सिंग की सरकार में पिछले 20 साल से रिवा से पहली और के इलाके से अगर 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 देवडा साहब को डिप्टी सीय मनाया जा रहा है तो शिरुल कास कम्यूनिटी से आते हैं महन यादव खुद एक OBC कास से आते हैं तो और लंबा अनुभव भी है 2013 से लेकर अब तक विधाय की कानुभव भी है तो मुझे लगता है स्पोर्ट्समेन भी है एक अगर उनके ट्वीटर फॉलोर भी देखे जाए तो उनकी संख्या भी लाखों में है तो मुझे लगता है कि मोहन यादव जीप पर अगर उन्होंने दाव लगाया है तो समझकर लगाया होगा जीतने के बाद इसलिए तीन-चार दिनों की देरी भरही हुई हो लेकिन इसका असर जो पडोसी राजे हैं उन पर जरूर होगा और जो बॉर्डरिंग डिस्ट्रिक्स हैं जो मध्रपरदेश और उत्रपरदेश की सीमा से लगते हैं उस पर इसका जरूर फाइदा होगा उन राजियों को अब कैबिनेट जो बनेगी उसमें उन तमाम जीलों को प्रदेश तो मिलेगा खासकर मालवा इलाके से मालवा निमाड जहां बीजे पीने अदबुत और मैं इस अवसर पर उनको बहुत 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 बढ़ाई और सब कामने प्रिशित करना चाहती हूँ इक बतलाओं की बात की जारी जो बतलाओं हुआ एक नयाने प्रूशित की बात है उन संगर्ष भी बहुत है उननी सो चोरासी से ततर काम किया है भारती जनता प्रिटी का और हम विध्यार्ती परिशन से विध्यार्ट दान बाई यार वो एक और फून थारा कि अपकर आपका नाम ब्दार्जी पुंण चणी पुंण चंजी आटो आपको किसा लग रहे हैं अब एक्सवीश तो यह नहीं यह पूछ रहे हैं आपको कितने खुशी लग रहे हैं किसा लग रहे हैं किसा लग रहे हैं कि इन तस्वीरों के जरी आप समझे के परिवार में कितनी ज्यादा खुशी हो रही है क्योंकि परिवार का सदफ से अब मध्य प्रदेश के किसी एक इलाके की जिम्मेदारी नहीं बलकि अब पूरे मध्य प्रदेश की कमान अपने हाथ में ले रहे हैं सीटे यहां पर मिली हर किसी ने चौका भी दिया समझा भी दिया कि बीजेपी जो दावे करती है उससे आगे भी बढ़ जाती है लेकिन डॉक्टर मोहन यादव को यहां पर जो चुना गया है क्या और खास वज़े मानते हैं एक राजनीती के लिहाज से देखे तो क्या सीएम हैं तो उनकी तमाम जो अच्छाइयां हो तो दिखानी हैं हैं ही हमें लेकिन सबसे बड़ी बात यह होती आला कमान का फैसला अगर प्रधान मंत्री मोधी ने इन पर दाव लगाया है तो सो समझकर ही लगाया होगा मैंने पहले भी बोला चाहे इसमें जाती है चाहे भविशी के लिए अपनी लीडर्शिप तयार करना हो या फिर बीस साल से इस्टैब्लिश्ट लीडर्शिप जो चली आ रही थी अगर नरेंज सिंग तोमर को स्पीकर बनाया जाता है तो इसका मतलब यह है कि वो पांच साल तक यहीं रहेंगे जो उनकी लोग सभा सी कि अगर जीतने हैं तो उनकी इलाकया से मुख्य मंत्री बनेगा लेकिन जबलपूर चाहे होatif महाकोशल कए बहुर बड़ा इलाका है जबलपूर से जीतने के बाद उनको हो सकता है कि जब महाकोशल इलाकय से एक जगह जगस मिलें एक मंत्राले में लेकिन ऐसी चीजों को प्रेडिक्ट करना कम से कम प्रधान मंत्री मोधी के कारेकाल में बहुत ही दुशकर कारे हैं एक element of surprise होता है उनके इन फैसलों में लेकिन इस element of surprise का फाइदा पार्टी को होता है क्योंकि इसका फाइदा जरूर मोहन यादव बन रहे हैं तो पूरे के प दिहार हो चाहे मध्यप्रदेश हो जहां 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 जयाते जरूर जाता है इसलिए मत राजस्थान में आप किसी surprise की ही उमीद का प्रधान मंत्री जो अपनी नई टीम आने वाले दिनों में अगले 5-6 सालों के तयार करना चाहते हैं मोहन यादव को उस पे अब खरा उतरना होगा ये उनकी होगी जो डबल इंजन की सरकार इसमें मोहन यादव कितनी जो बड़े वो तमाम दिगज नाम लगाता रेस में आगे चल रहे थे चाहे प्रलाद पटेल चाहे खुद शिवरा सिंग चोहान जो तरह देसंधिया नरेंदर सिंग तोमर ये नाम चल रहे थी आपको लगता है इनकी भी स्वीकृती रही होगी डॉक्टर मोहन यादव के न जो तीनो परिवेक्षक गए थे उन्होंने इंप्लिमेंट कर दिया है अब पूरी पार्टी को साथ हो कर चलना है प्रधान मंत्री ने तीनो राजियों में जीत के बाद बीजेपी ऑफिस कारेले जाकर एक ही लाइन कही थी कि हमें इस मोमेंटम को बनाए रखना है हमारे ज जलित और पिछड़ा किसान तो मुझे लगता है कि अगर यह पीम उनको एक जटका दे चुके हैं मोमेंटम बनाए रखने की बात कर चुके हैं जातिया समीकरन बनाकर वहां पर एक नेत्यत्व दे चुके हैं वही ट्राइबल लीडर्शिप शत्यजगड में दे चुके हैं बिल्कुल सवाल यहां पर मिताब जी यही था क्योंकि अब आगे है साल दो हजार चौबीस वो साल उसके वो महीने जहां पर जो नतीजे अभी आए सामने वो कहा जा रहा था मिताब जी यह जो नतीजे होंगे वो मोधी सरकार का की अगनी परिक्षा है उसे समी फाइनल के जो नतीजे बारी में मिताब जाते हैं सब्सक्राइबर लेकिन उनके बारे में जानकारी जिठाई जाती है तो फिर वो संपूर नजर आजाते हैं देखें रमान सींग गए उनमें भीके सीको तही होंगे हैं को चुना गया झा जब रमेश बैस्ट ने वहां जाने से मना कर दिया थो चुनकर बहुतिके उपर कुछ कोड मुकदमों का पेंच ऐसा फसा कि उनको सप्ता चोड़नी पड़ी उसके बाद शिवरा सिंग चौहान को यहां पर भीजा गया था उनके उनके पास कोई प्रशाशनिक अनुभव तब तक नहीं था वो मोदी वह अटल ब्यारी सरकार में मंत्री भी नहीं थे अगर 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 सिंग तोमर की बात करें उनके पास काफी जादा प्रशाशनिक अनुभव भी रहा है केंदर में भी और राज में